हेलो दोस्तों, मेरा नाम वसीम है और मैं महाराष्ट्र Latur से हूँ। मैं आज आपके लिए लाया हूँ बीओई टिकॉन में मैपिंग। आपको मैं आज दिखाऊंगा कि बीओई टिकॉन में मैपिंग कैसे करते हैं और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। जैसे ही आज मार्केट में आया हुआ है ये टिकॉन, ये टिकॉन देखिए, इसके अंदर मैपिंग है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए वॉल्यूम जेडा वैसा का इसमें मैपिंग का इशू है और इसकी मैपिंग जो है कैसे करें। हार्डवेयर से हम लोग करते थे मैपिंग, बट इसमें हार्डवेयर से मैपिंग नहीं होगी, आपको सॉफ्टवेयर से मैपिंग करना पड़ेगा। कैसे करना है आपको मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैपिंग इसकी, ये मेनो, ठीक है, इसमें जेडा वैसा का इशू है और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है। ये वाला टिकॉन है फ्रेंड्स। मैं अब ये टिकॉन की जो मेमोरी आईसी है मैं इसको निकाल रहा हूँ। देखो, इसको निकाल कर मैं अभी प्रोग्रामिंग को लगाऊंगा। तो देखिए, जस्ट अभी ये आईसी निकालता हूँ मैं। मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। ये देखिए, मैंने आईसी निकाला। अब मैं प्रोग्रामर ओपन करता हूँ। जस्ट मैं ये डबल क्लिक किया और मेरा प्रोग्रामर ओपन हो चुका है, ठीक है। और साथों साथ आपकी रिकॉर्डिंग भी साइड में रख दूंगा मैं, कैसे कर रहा हूँ मैं। दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये ऐसे को मैंने इसमें फ़िक्स किया, ये प्रोग्रामर पे लगाया हूँ, प्रोग्रामर ओपन कर रहा हूँ। इसको स्मार्ट आइडेंटिफाई करेंगे और क्लिक करेंगे। आईसी कनेक्ट नहीं हुआ, शायद क्लीन नहीं है। ओके, ये आईसी है अपनी चौबीस सी बत्तीस, इसको क्लिक किया। देखिए, फर्स्ट वन आपको फाइल को रीड करना है। रीड करके कभी भी फाइल कोई भी प्रोग्राम करने से पहले इसको सेव करो। इस पे हम इसको डेस्कटॉप पे रखते हैं और ये फाइल को नाम देते हैं हम BOE panel, BOE 320 वाला पैनल है ये, ठीक है। इसमें दो टाइप के टिकॉन आते हैं, आपको दोनों में सेम प्रोसेस करना है जेडा वेसा के लिए, जो कि नॉर्मल है। अब आप इस बफर में जाइए, ये जो बफर है ये बफर में जाओ। बफर में जाने के बाद में स्क्रॉल करते हुए इसको थोड़ा नीचे आना है, ठीक है। ये देखिए इसमें जो लाइन है आपको ये 180 वाली लाइन, 180 लाइन जो स्टार्ट होती है ये वाली, आपको यहाँ पे आना है, ओके। यहाँ पर आने के बाद में ये देखिए, ये, ये जो ई है, ई, इसको आपको अब वहाँ पे आया था आपका पिक्चर जो चेंज, इसमें दो ही करना है आपको, एक तो ई करना है या आपको इसमें जे करना है। अब मैं इसको जेडा करूँगा, ठीक है। जेडा करने के बाद मैं इसको ओके करूँगा और वही फाइल को मैं राइट करूँगा। इसमें ना मैंने कोई दूसरी फाइल लिया है, ना किसी का फाइल कॉपी किया है। जो फाइल हमने कॉपी किया था वही फाइल को मैं आपके सामने प्रोग्राम करके लगा रहा हूँ। इसमें दो ही टाइप आएंगे, एक तो ई आएगा या आपका जे आएगा। जे आता है तो आपको उसको ई करना है और ई आता है आपको तो उसको जे करना है। ये मैं आईसी फिक्स कर रहा हूँ। मार्केट में दो टाइप के टिकॉन है, मैं आपको दोनों टाइप के टिकॉन दिखाऊंगा जिसमें कि जेडा वैसा कैसे करें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको अभी इस पे लगाया हूँ आईसी प्रोग्राम करने के बाद, और अब मेरा सेट मैं ऑन कर रहा हूँ। ये सेट ऑन हो चुका है और पिक्चर में देखो आप आ गया। जेडा वैसा का जो अपना प्रॉब्लम आ रहा था स्टार्टिंग को, वो सॉल्व हो चुका है। आप दोनों टाइप के टिकॉन को इसमें आप कर सकते हो। मैं आपको दोनों टिकॉन दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये देखो मेरा सेट ओके हो चुका था और ये दो टाइप के टिकॉन मार्केट में अवेलेबल हैं जिसमें कि ये दिक्कत आती है। आपको जे के जगह पे ई करना है और ई के जगह पे जे करना है। जो भी आपका मेमोरी आपका रीड करोगे आप, तो आपको उसको लाइन पे आके बफर एड्रेस पे 180 लाइन पे जाकर आपको बफर में चेंज करना है और आपका जेडा वैसा सॉल्व हो जाएगा।